अस्सलाम वालेकुम friends and welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हमने बात करनी है कि आप OctaFX से कैसे अर्निंग कर सकते हो और मैं अपनी पर्सनल strategy भी आपके साथ शेयर करूंगा कि आप कैसे जो है वो उसको यूज़ करते हुए डेली के 40 से 50 डॉलर जो है वो अर्न कर सकते हो। आपको उस strategy के बारे में बताने से पहले कुछ रूल्स होंगे, उसको फॉलो करना होगा। उस रूल्स को, उन सभी रूल्स को अपने माइंड में बिठाकर आपने फिर जो है वो strategy को जो है वो डेमो अकाउंट पर आपने ट्राई करना है, फिर ही आप जो है उससे अर्निंग कर सकते हो। फर्स्ट रूल कि आपने जो है वो उतने ही डेमो अकाउंट पर ट्राई करना है जितने आपने रियल में उसको डिपॉजिट करके ट्रेडिंग स्टार्ट करनी है। कि यानी कि अगर आपने हंड्रेड डॉलर से स्टार्ट करना है, और मैं अब रिकमेंड भी करूंगा कि आपने रियल अकाउंट पर हंड्रेड डॉलर से कम पर ये strategy नहीं ट्राई करनी। हंड्रेड डॉलर का अगर आपने रियल में इन्वेस्टमेंट करनी है तो आपने डेमो का अकाउंट भी जो है वो हंड्रेड डॉलर का बनाना है। दूसरी बात कि इस strategy को आपने यूज़ करते हुए 50 टीपी जो है वो हिट करवाने हैं, यानी कि 50 टीपी आपको मिल जाते हैं, फिर आपने रियल अकाउंट पर जाना है, वरना आपने डेमो पर ही रहना है। और एक मंथ के अंदर आपकी 50 टीपी जो है वो हिट होने चाहिए, ठीक है। फिर इसका अब strategy का होल मैप जो है आपको समझ आ जाएगा कि ये कैसे वर्क करती है और आप जो है वो आने वाली ज़िंदगी में हमेशा जो है profit गेन करते रहोगे। थर्ड बात कि आपने जो है वो लॉट साइज जो है वो जिस तरह मैं समझाऊंगा उसी तरह देखना है और स्ट्रिक्टली आपको जितने पॉइंट्स मैं बताऊंगा आपने उसी पॉइंट्स पे रहना है, ना खुद से इसमें इंक्रीमेंट करना है और ना इसमें जो है वो डिक्रीज करना है इसको, ठीक है। उसके बाद कि आपने जो है वो डेली का विड्रॉ जो है उसमें निकालना है, यानी कि अगर आपका हंड्रेड डॉलर का अकाउंट है, आपने ट्वेंटी डॉलर उसमें profit किया है, तो आपने ये नहीं कहना कि मैं इसको जो है वो एक वीक बाद इसका विड्रॉ निकालूंगा जब इसमें जो है वो फाइव हंड्रेड डॉलर हो जाएंगे, ऐसा नहीं करना। आपने डेली के डेली जो है वो उसमें से विड्रॉ करवा लेने हैं। यानी कि अगर आपका ट्रेडिंग का अकाउंट है, आपका कोई भी ब्रोकर है, आप उसकी वॉलेट में ट्रांसफ़र कर दोगे, जब आपके हंड्रेड या टू हंड्रेड डॉलर उस वॉलेट में हो जाएंगे तब आप उसको विड्रॉ कर सकते हो। लेकिन जिस पर आपने ट्रेडिंग करनी है हर रोज़ उसका स्टार्टिंग बैलेंस जो है वो हंड्रेड डॉलर ही होना चाहिए, ताकि आपको भी पता हो कि आपने कितना profit लिया है। हिस्ट्री में तो होता ही होता है, लेकिन आपका हंड्रेड डॉलर जो है वो कांस्टेंट हर रोज़ सुबह के वक्त होना चाहिए, शाम को आपने उसमें से अपना profit निकाल लेना है। तो चलते हैं अपने मोबाइल की तरफ, आपको ले जाता हूँ, आपको समझाता हूँ कि कैसे इस पर वर्क करना है। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, सब्सक्राइब कर लें, रेड बटन है उस पर क्लिक करें, बेल आएगी, बेल आइकन पर क्लिक करके अपने ऑल नोटिफिकेशन दबा देना ताकि हम इसी तरह एक दूसरे से मिलते रहें।
जी तो फ्रेंड्स, आपने OctaFX की एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। मैंने पिछली वीडियो में आपको अकाउंट बनाना, उसको वेरीफाई करना और इसमें डिपॉजिट करना बताया हुआ है, ठीक है। तो आज मैं ट्रेड कैसे करते हैं और इसमें strategy कैसे आपने लगानी है वो बताऊंगा। तो आपने पहले डेमो अकाउंट पे इसको जो है वो ट्राई करना है। तो यहाँ डेमो अकाउंट आपको यहाँ तीन ऑप्शन मिल रहे होते हैं, रियल का, डेमो का और कॉन्टेस्ट का। आपने डेमो अकाउंट यहाँ से सिलेक्ट करके यहाँ प्लस के निशान जो नीचे आपको नज़र आ रहा है इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है और यहाँ जो है वो आपने एम टी फोर वाला जो है वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ आपको एम टी फाइव भी नज़र आएगा और OctaFX सी ट्रेडर भी। आपने एम टी फोर सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने लीवरेज जो है वो 500 सेलेक्ट करना है और यहाँ से बैलेंस जो है वो आपने 100 करना है। अगर आप 100 फर्स्ट टाइम इन्वेस्ट कर सकते हैं तो आपने 100 करना है, अगर आप ज़्यादा कर सकते हैं तो ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ डेमो पर ट्राई आपने यही करना है। करेंसी यूएसडी रहने देनी है, अकाउंट टाइप डेमो ही रहने देना है। नेक्स्ट स्टेप पे आपने क्लिक कर देना है और यहाँ हमारा अकाउंट जो है वो क्रिएट हो चुका है। यहाँ आपने जो है वो इसको लेटर कर देना है और यहाँ देखें आपके पास डेमो अकाउंट में हंड्रेड डॉलर आ चुके हैं। उसके बाद यहाँ ट्रेड का ऑप्शन है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ आपके सामने कंप्लीट एक मार्केट जो है वो ओपन होकर आ जाएगी। यहाँ euro USD, GBP USD, USD JPY, इस तरह मुख्तलिफ करेंसीज़ हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ मेटल्स आ जाती हैं आपके पास, गोल्ड आ जाती है, सिल्वर आ जाती है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, आपने यहाँ जाना है यूरो यूएसडी पे, ठीक है। आपने ये वाला पेयर सिर्फ और सिर्फ यही पेयर, इसी पर आपने काम करना है, ठीक है। इसमें एक तो आपको स्प्रेड बहुत कम मिलेगा और ये मार्केट भी आपके साथ चलेगी, क्योंकि आप बिगिनर हैं तो आपने पहले इस पर प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। तो यहाँ सबसे लास्ट वाला ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ आपको जो है वो ट्रेड करने का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ सेल और बाय की ट्रेड आप कर सकते हैं और लॉट साइज़ भी आप यहाँ सेट कर सकते हैं।
तो यहाँ देखें आपके सामने मार्केट कुछ इस तरह खुल कर आएगी। यहाँ इस तरह जो है वो कैंडल्स बनी होंगी रेड और ग्रीन की, ठीक है। नीचे टाइम फ्रेम चल रहा होगा। ये कैंडल जो है वो वन मिनट की बनी हुई है। यहाँ एम फाइव पे जब क्लिक करेंगे तो हर कैंडल जो है वो फाइव मिनट की बनी हुई होगी कि फाइव मिनट में जो है वो इस कैंडल का क्या प्रोसीजर रहा है, ठीक है। उसके बाद एम फिफ्टीन आ जाता है, एम थर्टी आ जाता है, एच वन भी आ जाता है। आपने क्या करना है, कोशिश करनी है कि आप एम फिफ्टीन पे काम करें या आपने काम करना है एच वन पे, ठीक है। इन दोनों में से आप कोई भी जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप कोशिश करें कि एच वन पर काम करें, अगर नहीं तो आप एम फिफ्टीन पर काम करें, आपको मार्केट की ज़्यादा समझ आ जाएगी। तो यहाँ आपने क्या करना है, यहाँ फर्स्ट ट्रेड जो आपने लगानी है वो लॉट लगानी है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है। ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन की लगानी है, आपकी मर्ज़ी, आप सेल लगाओ बाय लगाओ, ठीक है। लेकिन आपने कोशिश करनी है कि मार्केट को देखें कि मार्केट किस तरफ जा सकती है। बिगिनर हैं, आपको कुछ नहीं पता मार्केट का, आपने क्या क्या करना है, पिछली कैंडल्स को रीड आउट कर लेना है, ठीक है, कि पिछली कैंडल जो है वो किस तरफ जा रही है। अब ये कैंडल जो है वो बनी हुई है, ठीक है। तो यहाँ देखें पिछली कैंडल जो है वो बिल्कुल नीचे जाकर क्लोज हुई है, ठीक है। पहले जो है वो ऊपर काफ़ी गई है, इसी तरह बुलिश थी, ठीक है। तो दूसरी भी बुलिश है, ऊपर गई हुई है काफ़ी ये वाली कैंडल भी। तो आप जो है वो वेट करेंगे नेक्स्ट कैंडल बनेगा। जैसे ही नेक्स्ट कैंडल बनेगी आपने पिछली कैंडल को देखते हुए नेक्स्ट ऑर्डर ले लेना है, ठीक है। आप बाय लें या सेल लें, इसमें कोई मसला नहीं है। आपने फोकस क्या करना है, अब ये देखिए मैं यहाँ अगर बाय की ट्रेड लेता हूँ ना, बाय पे क्लिक कर दिया, मेरी एक ट्रेड जो है वो यहाँ लग गई है, लॉट साइज ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है। एक मेरी ट्रेड लग गई है, देखें ये यूरो यूएसडी इतनी की, ठीक है। आपने क्या करना है, यहाँ जब आ जाना है वापस इस सेक्शन पे आपने क्लिक कर देना है जहाँ आपके ऑर्डर जो हैं वो चल रहे होंगे। आपने क्या करना है, इस पेंसिल के निशान पर क्लिक करना है, स्टॉप लॉस पे क्लिक करना है और आपने क्या करना है, यहाँ जो है ना आपको नज़र आ रहा होगा नीचे
मैक्सिमम लॉस जो है ना वो ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो है, ठीक है। आपने इस पर क्लिक कर देना है। आपने इस पर क्लिक करने के बाद इसको वन डॉलर पे सिलेक्ट कर देना है कि अगर आपका लॉस हो तो वन डॉलर का हो, ठीक है। आपने इस तरह प्राइस को यहाँ से कम कर लेना है, ये प्लस और माइनस के निशान। इसी तरह टेक profit पे आपने क्लिक करके यहाँ आपने इस पर क्लिक करके वन डॉलर जो है ना वो profit सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से। अब मैंने यहाँ स्टॉप लॉस और टेक profit दोनों लगा दिए। अगर मार्केट जो है वो one point one eight nine zero two पर पहुँचेगी तो मुझे वन डॉलर का लॉस हो जाएगा। अगर मार्केट one point one nine one zero two पर पहुंचेगी तो मुझे वन डॉलर का profit हो जाएगा। आपने इसको मॉडिफाई ऑर्डर पे क्लिक कर देना है। आपने कुछ नहीं करना, आपने इसको जो है जस्ट देखना है कि मार्केट मूव कैसे कर रही है। आपने यहाँ आ जाना है और यहाँ देखना है कि आपकी मार्केट जो है वो मूव कैसे कर रही है, ठीक है। अब सपोज़ करें कि आपको ये लॉस हो जाता है, ठीक है, आपको यहाँ एक लॉस हो जाता है, आपने सेकंड ट्रेड कैसे लेनी है, आपने क्या करना है। अब मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ ताकि आप लोगों को जो है वो समझने में इजी रहेगी। बारी बारी ट्रेड जो है मैं लगाता हूँ, ठीक है। मुझे यहाँ इसमें लॉस हो गया वन डॉलर का, ठीक है। सपोज कर लेंगे मुझे वन डॉलर का लॉस हो गया था। अब मैं वापस आऊँगा। अब आपने क्या करना है, यहाँ लॉट साइज़ ना ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू कर देना है। लॉट साइज़ जो है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू कर देना है और दोबारा से मार्केट को देखना है कि मार्केट किस तरफ जा रही है, ठीक है। कोई सिग्नल नहीं आपने फॉलो करना, कोई किसी, अगर कोई कहता है ना कि बाय लगाओ, आपने सेल लगा देनी है। अगर कोई बोले ना सेल लगा दो, आपने बाय लगा देनी है, मुखालिफ करना है काम, ठीक है। आपने इसको फॉलो नहीं करना और अकाउंट मैनेजमेंट के लिए किसी को भी नहीं देना, ठीक है। अब यहाँ आप पहली बाय की आ जाती है, ठीक है ना, और आपको लॉस हो जाता है। आप दूसरी जो है वो सेल की लगा सकते हो, सेल की आपने लगा दी। उसके बाद वापस यहाँ आ जाना है, आपने इस पेंसिल के बटन पर क्लिक करना है, स्टॉप लॉस आपने लगाना है टू डॉलर का, ठीक है। टेक profit भी आपने टू डॉलर का लगाना है। यहाँ देखें मैं अगर वन, अब यहाँ स्टॉप लॉस और टेक profit आपने माइनस टू और प्लस टू का लगा दिए। इसमें अगर आपका टीपी हिट कर जाता है तो आपको टू डॉलर का profit हो जाएगा, अगर आपका एसएल हिट होता है तो आपको टू डॉलर का लॉस होगा, ठीक है। टीपी हिट होके होने के साथ साथ आपकी पिछली ट्रेड जो है वो भी क्लियर हो जाएगी, यानी कि एक डॉलर का जो लॉस हुआ होगा वो भी कवर हो जाएगा। अब यहाँ आपने इसको मॉडिफाई ऑर्डर कर देना और वेट करना है मार्केट को मूव करने का, ठीक है। इसी तरह आपने ट्रेड जो है वो लेनी है। अगर आपको लॉस हो जाता है, आपने यहाँ लॉट साइज है ना, अगर अगर सेकंड वाली ट्रेड भी आपकी लॉस हो जाती तो आपने यहाँ ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर कर देना है। अगर ये भी लॉस कर जाती है आपने ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट कर देना है। अगर फिर भी लॉस हो जाता है आपने ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स कर देना है, यानी कि टू के साथ इसको मल्टीप्लाई करते जाना है और आपको इंशाल्लाह पहली बार profit हो जाएगा। और जब जैसे ही आपको profit होगा, देखें अब ये नहीं है कि आपको हर बार लॉस ही होगा, मेरे साथ तो ऐसा नहीं हुआ, एक दो अगर लॉस भी हो तो तीसरा मेरा टीपी हिट हो जाता है, ठीक है। और जब तीसरा हिट होता है तो मुझे पिछली भी सारी रिकवरी हो जाती है और आगे profit भी मुझे मिल जाता है, ठीक है। अब देखें जैसे ही आपका अगर आप वन सिक्स पर पहुँचे हैं, ठीक है, लॉट साइज़, और आपको ये वाला टीपी हिट कर जाता है, आपको profit हो जाता है, आपने वापस जो है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन से स्टार्ट करना है, ठीक है।
जैसे आपका टीपी हिट होगा आपने 0.01 पर वापस आकर यहाँ से जो है वो स्टार्ट करनी है अपनी ट्रेड्स लेना, ठीक है। और इस तरह आप ट्रेड्स लेंगे यहाँ आकर। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप जो है वो एम टी फोर जो है वो डाउनलोड कर लो और अपनी सारी डिटेल जो है वो मीटा ट्रेडर फोर में लॉगिन कर लो यहाँ, ठीक है। मीटा ट्रेडर फोर में आने के बाद यहाँ जो है वो आप लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ प्लस के निशान पर आपने क्लिक करना है, ओपन अ डेमो अकाउंट भी कर सकते हैं, log in to an existing account, ठीक है। आपने यहाँ भी ऐसे कर सकते हैं और यहाँ आकर आप ट्रेड्स जो है इजीली ले सकते हैं। आपको सारी समझ आ जाएगी कि कैसे जो है ट्रेड्स लेते हैं। ऑर्डर ओपन करने के लिए यहाँ से मैं इसकी कंप्लीट वीडियो बनाऊंगा, आपको बताऊंगा कि मीटा ट्रेडर फोर को कैसे जो है वो यूज़ करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नीचे रेड कलर का बटन है उस पर क्लिक करें, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि हम इस तरह की वीडियोज़ जो है आप तक पहुँचती रहें, आप देखते रहें, हमारा साथ देते रहें, हम आपका साथ देते रहें। अपना ख्याल रखिएगा, अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।